जैसे आप बूट ऐसे खोले, ये मैं लीड क्यों खोल दे रहा हूँ, देखो ऐसे खोल रहे हो, बूट आपका खुल गया, आपका काम हो गया, ऐसे बंद करके आप चले गए भाई, तो चाबी इसी में लटका रह जाएगा। तो ये सीन हो जाता है भाई कहीं ना कहीं। ये सब एक दो चीज़ थोड़ा सा मेरे को बेकार लगता है। हेलो भाई अंकित, क्या आप भी भाई SCOOTER लवर हो? साथ ही आप चाहते हो किसी गाड़ी में मेरे को पावर वगैरह भी अच्छा मिल जाए, देखो SCOOTER की बात कर रहा हूँ, फीचर्स भी मिल जाए, साथ ही लुक भी मिल जाए भाई, तो ये वीडियो देख लो भाई, आपका फुलफिल डिमांड हो जाएगा। तो देखो सामने खड़ी है भाई Ntorq. अब बोलोगे भाई ये तो Ntorq है, इसमें अपने को तो पावर वगैरह ठीक ठाक मिल जाता है, लुक भी इसका अच्छा है, फीचर्स वगैरह भी अच्छा खासा मिल जाता है। ये तो बहुत बार इस गाड़ी को आप दिखा चुके हो। देखो भाई ये वाला वेरिएंट जो अपने पास है ना, ये डिफरेंट वेरिएंट है, ये XP वेरिएंट है। हालांकि ये पहले टॉप एंड वेरिएंट हुआ करता था, लेकिन आज के रेट में ये टॉप एंड वेरिएंट से एक नीचे आ चुका है। इसमें अपने को पावर वगैरह ज़्यादा मिलता है नॉर्मल वेरिएंट से। तो आज अपन इसी गाड़ी को देखने वाले हैं भाई। जैसे आपको चलाने में फील आना चाहिए, साथ ही लुक भी तगड़ा मिले और रोड पे हट के दिखे Ntorq, उसके लिए ये गाड़ी एक नंबर है भाई। वीडियो देख लो, आपको हर चीज़ इस गाड़ी के बारे में पता चल जाएगा। सबसे पहले की देख लो भाई, की के मामले में यार टीवीएस हरदम दिल खुश कर देता है भाई, ऐसा ही की मेरे को पसंद आता है। खैर आपको कैसा लगता है मुझे बताना। फ्रंट देख लो भाई, अपने को बिल्कुल ही देखो नॉर्मल वेरिएंट जैसा लुक मिलता है। हालांकि एलो वगैरह देखोगे, जैसे ग्राफिक्स वगैरह देखोगे, बिल्कुल ही अपने को नॉर्मल वेरिएंट से अलग मिलता है। इस XP और XT जो आ गया है आज के डेट में, उसमें अपने को बस एक ही एक कलर ही मिलता है। जैसे ये XP लेते हो तो इसमें एक कलर मिल जाता है, XT लेते हो तो उसमें ग्रीन वाला कलर मिलता है। इसके अलावा और आपको कलर देखने को नहीं मिलता। अगर आप नॉर्मल वेरिएंट लेते हो, एस एडिशन लेते हो, थॉर एडिशन लेते हो, तो उसमें अपने को दुनिया भर का भाई कलर ऑप्शन मिल जाता है। तो फ्रंट देख लो भाई, अपने को इस टाइप का मिल जाता है। अभी देखो यहाँ पे अपने को इंडिया का बैजिंग मिल जाता है भाई, जो काफ़ी अच्छी बात है। इंडियन ब्रांड है भाई, यहाँ पे टीवीएस शो करता है। यहाँ पे स्मार्ट एक्स कनेक्ट का बैजिंग मिल जाता है। देखो हेड के मामले में गाड़ी एक नंबर लगती है भाई, कुछ भी कहो। हालांकि ये मिरर मैच नहीं कर रहा है यार, इसमें वो जुपिटर वाला इन्होंने मिरर लगा के दे दिया है कस्टमर को। ऐसे बनाते हैं भाई, आप थोड़ा ध्यान रखा करो गाड़ी खरीदते टाइम। बाकी टर्न सिग्नल देख लो, अपने को हेलोजन ही मिलता है। हेड के मामले में गाड़ी कभी आपको निराश नहीं करने वाली है। हेड छोड़ो भाई, फ्रंट के मामले में भी कभी निराश नहीं करेगी। देखो यहाँ पे टीवीएस का बैजिंग मिल जाता है। अभी चाबी को मैं पॉकेट में रख लेता हूँ ताकि स्क्रैच वगैरह ना आए। नंबर प्लेट माउंट और इस टाइप का अपने को फ्रंट मिल जाता है भाई। अभी वी शेप का अपने को डीआरएल मिल जाता है, साथ ही लो बीम हाई बीम का अपने को सेटअप मिल जाता है। यहाँ पे ग्राफिक्स मिल जाता है, यहाँ पे भी अपने को Ntorq का बैजिंग मिल जाता है विद ग्राफिक्स। अभी यहाँ पे देखोगे ना भाई, यहाँ पे अपने को मिलता है race tune fuel injection engine इसमें। हालांकि जैसे टीवीएस का अदर SCOOTER लेते हो या फिर अदर बाइक लेते हो तो उसमें अपने को वही नॉर्मल वाला फ्यूल इंजेक्शन मिलता है, लेकिन ये वाला फ्यूल इंजेक्शन बस अपाची वगैरह में यूज होता है भाई।
तो यहाँ पे इसमें अपने को फ्यूल इंजेक्शन रेस वाला मिल जाता है, जो काफ़ी अच्छी बात है। पावर वगैरह भी अच्छा खासा मिल जाता है भाई। धीरे धीरे सब चीज़ एक्सप्लेन करके मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे देखोगे तो 125 रेस XP का अपने को बैजिंग मिल जाता है और यहाँ पे एलईडी टेक लिख रखा है इन्होंने। अभी मडगार्ड की बात करते हो तो यहाँ पे मैट में अपने को मडगार्ड मिलता है। हालांकि नॉर्मल वेरिएंट लेते हैं, जैसे XT लेते हो या फिर नॉर्मल लेते हो तो उसमें अपने को ग्लॉस में मिलता है। यहाँ पे कंपनी ने कुछ डिफरेंट करा और ड्यूल टोन में दिया है। हालांकि नॉर्मल वेरिएंट में भी अपने को ड्यूल टोन में ही मिलता है। सस्पेंशन देखते हो तो अपने को टेलीस्कोपिक ही मिलता है। अभी बात करते हो एलोय की, तो देखो एलोय का कलर यार बहुत ही प्रीमियम लग रहा है भाई। इस ग्राफिक्स के साथ ये वाला मैच एकदम बढ़िया कर रहा है। अभी टायर सेक्शन की बात करते हो तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा हंड्रेड बाई एट्टी ट्वेल्व, इसमें अपने को हंड्रेड सेक्शन का टायर मिल जाता है भाई। मतलब क्या ही ग्रिप है इसका, हंड्रेड एट्टी ट्वेल्व। अभी मैंने सस्पेंशन बतला दिया। ब्रेकिंग की बात करते हो तो इसमें आपको एबीएस वगैरह नहीं मिलता। फ्रंट में अपने को 220 एम एम का मात्र डिस्क मिलता है। एसबीडी का ब्रेकिंग सिस्टम इसमें आता है। अभी साइड प्रोफाइल की बात कर लेते हैं भाई, आगे का कहानी तो हो गया। देखो साइड से बिल्कुल ही आपको रेस एडिशन जैसा थोड़ा थोड़ा लगेगा, जैसे पीछे का वो देखते हो ना, वो ब्लैक ब्लैक सा वैसा ही लगता है। हालांकि थोड़ा सा आगे आते हो तो यहाँ पे अपने को अलग मिल जाता है। जैसे नॉर्मल में आपको कार्बन का फिनिशिंग वगैरह नहीं मिलता, साथ ही यहाँ पे टीवीएस का रेसिंग आपको नॉर्मल में भी मिल जाता है। देखो मैट वगैरह आपको ऐसे मिल जाएगा। बॉडी का जैसे ये कट वगैरह देखते हो ना भाई, जिससे मतलब अलग ही स्पोर्टी वाला फील आता है माइंड में। बाकी यहाँ पे देखोगे तो हुक वगैरह मिल जाता है, यहाँ पे भी अपने को हुक मिल जाता है। Ntorq 125 का बैजिंग मिल जाता है। ये हो गया आपका पिलियन वाला फुट बैग, जो कि ब्लैक में ना दे के एल्यूमिनियम में दे रखा है, अच्छा लग रहा है। ये हो गया आपका लेडीज वाला फुट बैग, इसमें अपने को किक स्टार्ट मिल जाता है। टॉप एंड वेरिएंट लेते हो XT तो उसमें अपने को किक स्टार्ट नहीं मिलता, बस आपको सेल्फ स्टार्ट मिलता है। थ्री बाल्ब का बैजिंग मिल जाता है, थ्री बाल्ब इंजन आता है भाई, जो काफ़ी अच्छी बात है। मीटर कंसोल भी अपने को सेम ही मिलता है, मैं आपको धीरे धीरे दिखलाता हूँ। अभी बात कर लेते हैं रियर की कहानी की। देख लो भाई रियर से देखो भाई Ntorq का क्या सीन है ना। अभी देखो मैं आपको की लगा के बताता हूँ। यहाँ पे अपने को की इसका लगाने के लिए मिल जाता है, आप सभी अच्छे से जानते हैं। देखो फ्रंट से देखो, रियर से देखो, इस SCOOTER का डिजाइन यार इतना अट्रैक्टिव है ना, मतलब किसी को भी पसंद आ जाए। और आज के यूथ के लिए भाई ये गाड़ी इतना मतलब फेमस हो चुकी है, पूछो मत भाई, पूछो मत यार। मतलब देखो जिसके पास प्राइज होता है तो इसकी तरफ जाता है, जिनको मतलब लुक से मतलब रहता है, साथ ही पावर से मतलब रहता है। हालांकि ये थोड़ा सा एक्सपेंसिव साइड में चली जाती है, जैसे इसको मेंटेन करना भी भाई एक्सपेंसिव है। जैसे इसमें अपने को माइलेज वगैरह कुछ नहीं मिलता, थर्टी तक आपको माइलेज मिलेगा अगर आप प्यार से चलाओगे तो। वैसे रफली चलाओगे तो भाई <laughs> 25 तक ही अचीव कर पाओगे आप। हालांकि इसमें अपने को दो मोड्स मिल जाते हैं, नॉर्मल में आपको मोड्स वगैरह नहीं मिलता, स्ट्रीट आता है, एक रेस आता है। यहाँ पे देखोगे तो टेल लाइट अपने को एलईडी मिल जाता है, जो काफ़ी अच्छी बात है। देखो एक चीज़ निराश कर देता है यार यहाँ पे टीवीएस मेरे को, यहाँ पे बल्ब क्या देने का ज़रूरत है, एलईडी दे सकते थे। मतलब इतना एक पंद्रह सोलह तक इसका ऑन रोड प्राइस चला जाता है भाई, फिर भी अपने को इसमें एलईडी टर्न सिग्नल नहीं मिलता, जो कि थोड़ा सा यार दिल पे लगता है भाई। बाकी यहाँ पे टीवीएस का बैजिंग मिल जाता है, नंबर प्लेट के लिए अपने को लाइट मिल जाता है जो कि हेलोजन है। थोड़ा सा गाड़ी गंदा यार, इग्नोर करना। यहाँ पे रिफ्लेक्टर मडगार्ड देखो फ्लेक्सिबल मिल जाता है, दोनों साइड रिफ्लेक्टर। अभी यहाँ पे कट वगैरह मिल जाता है, ये मत सोचना हवा जाने के लिए दे रखा है कंपनी ने, ऐसा नहीं है भाई। फ्यूल फिलिंग का सिस्टम यहाँ पे मिल जाता है, ग्रेवरेल देख लो स्पीड में मिल जाता है, नॉर्मल वेरिएंट जैसा अपने को सब चीज़ मिलता है। राइट से भी देखोगे तो वैसा ही डिजाइन है जैसा उस साइड डिजाइन है। यहाँ पे Ntorq 125 का बैजिंग मिल जाता है, रेस का बैजिंग मिल जाता है। और यहाँ पे देखोगे तो थोड़ा अलग टाइप का इन्होंने कलर दे रखा है, ये हो गया सिल्वर, ये हो गया आपका red. One ten by eighty R twelve है, ये आपका वन टेन हो गया, ये आपका एट्टी हो गया। बाकी ट्वेल्व इंच का अपने को एलोय मिल जाता है। फ्रंट वाले से रियर वाला टायर आपको टेन एम एम चौड़ा मिलता है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है भाई। अभी भाई ये पंखा देखोगे तो रेड में मिल जाता है, बाकी बिल वाला अपने को यहाँ पे नोजल मिल जाता है। और एग्जॉस्ट सिस्टम इसका यार बहुत ही स्पोर्टीनेस लगता है। अभी एग्जॉस्ट साउंड भी मैं आपको सुनाऊंगा भाई। यहाँ पे सीवीटी का ट्रांसमिशन का बैजिंग मिल जाता है, इसमें सीवीटी ट्रांसमिशन आता है। ये SCOOTER ऑटोमेटिक है ना भाई। यहाँ पे भी देखोगे तो वैसा ही अपने को बैजिंग मिल जाता है। वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करते हैं, मेन चीज़ पे आते हैं भाई। अभी इंजन की बात करते हैं तो देखो इसमें अपने को इंजन वही मिलता है, कंपनी ने थोड़ा सा ट्यूनिंग करके पावर वगैरह बढ़ा दिया है, zero point eight B H P बढ़ा दिया इसमें नॉर्मल वेरिएंट से। बाकी zero point three N M के राउंड अपने को टॉर्क इसमें ज़्यादा मिलता है, जिससे आपको चलाने में जो फील आएगा ना भाई, नॉर्मल वेरिएंट से बहुत ही ज़्यादा मज़ा आएगा। अभी इसके पावर फिगर की बात करते हो तो पीएस में बात करते हैं भाई, 10.2 पीएस। अगर बीएचपी की बात करते हो तो 10.08 बीएचपी का अपने को इसमें पावर मिलता है। टॉर्क की बात करते हो तो 10.3 न्यूटन मीटर का इसमें टॉर्क मिलता है। जैसे एक तरह से कह सकते हो भाई 125 सी सेगमेंट में अप्रिलिया में पहले आता था, तो अप्रिलिया अब डिसकंटिन्यू कर चुका है उस SCOOTER को, बिकती नहीं थी भाई, इसीलिए उन्होंने बंद कर दिया। तो यही एक ऐसी गाड़ी बन चुकी है भाई जो अपने को 10 बीएचपी देता है SCOOTER में, खासकर 125 सीसी सेगमेंट में। तो ये बात है भाई इस गाड़ी का ओवरऑल। अभी इंजन अपने को बिल्कुल ही 124.4 सीसी का या फिर 124 सीसी का शायद से आता है। Air cooled four stroke single cylinder मिलता है भाई, fuel injected engine, race tune fuel injected engine. अभी देखोगे तो यहाँ पे नोब वगैरह मिल जाता है सीट और ये खोलने के लिए। ये देखो थोड़ा थोड़ा चीज़ यार टीवीएस क्यों निराश कर देता है भाई कस्टमर को। जैसे आपको ऐसे देखो चाबी निकाल के यहाँ पे ऐसे लगाना पड़ेगा, देन उसके बाद आप इसका सीट खोल पाओगे और उसके बाद ऐसे आपका फ्यूल लीड खुलेगा। मतलब क्या चाहते हैं यार, जुपिटर वगैरह इतना सस्ता आता है, उसमें अपने को मल्टी फंक्शन की स्विच मिल जाता है, और इतनी महंगी गाड़ी फिर भी यार, मतलब टीवीएस वालों थोड़ा सा यार लोगों को समझो, मतलब मेरे जैसा बंदा का इमोशन समझो भाई। अभी यहाँ की बात करते हो तो मिरर तो यार मेरे को बहुत ही गंदा सा लग रहा है भाई, इसमें जरा सा भी सूट नहीं हो रहा। कस्ट <laughs> पर्सनली बता रहा हूँ भाई, देखना जरा कितना मतलब गोल गोल सा इसमें चौड़ा चौड़ा आता है। खैर वो सब अपना अपना चॉइस है, किसी किसी को अच्छा लगता होगा भाई। यहाँ पे अपने को हाई बीम लो बीम का बटन मिलता है, और यहाँ पे भी देखोगे ना भाई कार्बन की फिनिशिंग मिल जाती है, जो कि थोड़ा थोड़ा यार लुक तो इनहेंस कर देता है भाई। जैसे इन्होंने साइड में कार्बन की फिनिशिंग दे रखा है, यहाँ पे भी कार्बन की फिनिशिंग दे रखा है। थोड़ा थोड़ा यार चीज़ों को मतलब देखोगे ना गौर से तो अच्छा लगता है भाई। अभी मैंने आपको इसमें बताया नहीं भाई, साइड स्टैंड इंजन कटऑफ का फीचर्स मिल जाता है, ड्यूल स्टैंड भी मिल जाता है भाई, जो काफ़ी अच्छी बात है। यहाँ पे देखोगे तो ब्रेक लॉक करने के लिए दे दिया इन्होंने। जैसे देखो इनका मेरे को ठीक लगता है, ऐसे हिली वाले एरिया में आप खड़े हो, ढलान पे ऐसे खड़ा कर देते हो SCOOTER को, आपका SCOOTER ढले ना तो आप ब्रेक वगैरह भी लगा सकते हो। इसमें क्लच वगैरह तो आता नहीं है, अपने बाइक में क्या है कि क्लच वगैरह आता है, देन आप कर सकते हो आराम से, लेकिन इसमें ब्रेक ऐसे आपको लॉक करना पड़ेगा। और ये यूज करना बहुत ही ईजी है भाई, ऐसे एक हाथ से भी आप आराम से यूज कर सकते हो। यहाँ पे अब मैंने आपको बताया ना, हाई बीम लो बीम, यहाँ पे इंडिकेटर, और ये इंडिकेटर पू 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 नहीं करता भाई। और इसको यूज करने में मज़ा आ रहा है भाई, देखना जरा स्विच का क्वालिटी तो अपने को एक नंबर मिलता है। बाकी ये सब ग्रिप वगैरह इन्होंने ये थंब दे रखा है ताकि गाड़ी वाइब्रेशन वगैरह ना करे। अब यहाँ पे हॉर्न में तो जान है भाई, देखना जरा कितना मस्त हॉर्न है। यहाँ पे अपने को इस वाले वेरिएंट में इंजन किल स्विच मिल जाता है। अगर अदर वेरिएंट लेते हो, जैसे मैंने रेस एडिशन का तो मेरे को याद नहीं है, रेस एडिशन में भी आता है भाई इंजन किल स्विच, लेकिन टॉप एंड वेरिएंट लेते हो तो उसमें अपने को इंटेलिगो का मिलता है, इंटेलिगो स्टार्ट एंड स्टॉप, लेकिन इसमें वैसा फीचर्स अपने को नहीं मिलता। यहाँ पे देखोगे तो लाल कलर का स्विच मिलता है, जिससे आपको पता चल गया होगा। देखो चारों इंडिकेटर इसका जल रहा है भाई। जी हाँ, आपको इसमें हजार स्विच मिल जाता है, जो काफ़ी अच्छी बात है, बड़ा मजा आता है भाई देख के चारों इंडिकेटर जला के। बाकी यहाँ पे आपको कोई भी एडिशन में आपको ये वाला बटन ऐसे नहीं मिलता, ऐसे वॉइस टाइप का। इससे क्या होता है ना भाई, अपने को मतलब जैसे आप कमांड दे सकते हो बोल के भी, आप आराम से इसका मीटर कंसोल कंट्रोल कर सकते हो भाई। बाकी इसके अलावा इससे सेल्फ बटन भी यूज कर सकते हो। बाकी ये सब का क्वालिटी अपने को एक नंबर मिलता है भाई। लेकिन एक चीज़ है भाई, इसमें अपने को कहीं पे भी मेटल देखने को नहीं मिलता, सारा बॉडी अपने को फाइबर का ही मिलता है। ऐसे ठोकोगे ना भाई, सारा बॉडी देखो ना, चू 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 का आवाज़ कर रहा है, आप समझ सकते हो भाई। मीटर कंसोल की तरफ चलते हो तो भाई बिल्कुल ही अपने को मीटर कंसोल वही मिलता है, बस इसमें अपने को दो मोड्स मिल जाते हैं, स्ट्रीट मोड और एक आता है आपका यहाँ से शायद से कंट्रोल करते हैं। हाँ देखो कंट्रोल हो गया, रेस मोड आ गया। मतलब रेस मोड में आपको पावर ज़्यादा डिलीवर करेगा गाड़ी और इकोनॉमी मतलब जैसे फ्यूल एफिशिएंसी कम हो जाएगा अगर आप ये वाला मोड यूज करते हो। जैसे देख लो इसमें बहुत सारा फीचर्स मिल जाता है धीरे। ये वाला मोड यूज करोगे तो आपको पावर थोड़ा सा कम लगेगा और फ्यूल एफिशिएंसी आपका ज़्यादा हो जाएगा। अभी रियल लाइफ माइलेज के बारे में भी बात करेंगे इसका। यहाँ पे देख लो हॉर्स लिख रखा है इन्होंने, लिखा नहीं है भाई, बैजिंग दे रखा है। यहाँ पे कुछ कंट्रोल मिल जाता है, यहाँ पे आपको ये भी इंडिकेटर मिल जाता है। साथ से इसमें इंटेलिगो आता है भाई, देखो देखना जरा, इसमें एबीएस तो आता नहीं है, ए का बैजिंग अपने को मिल जाता है। थोड़ा चेक करेंगे, यहाँ पे अलर्ट भी दे रखा है। अभी मीटर कंसोल की बात करते हो ना भाई, इसमें अपने को दुनिया भर का फीचर्स मिल जाता है, जैसे turn by turn navigation, mobile connectivity, Bluetooth connectivity, बहुत सारा फीचर्स, टाइम वगैरह, स्पीडोमीटर, जैसे आपने लास्ट बार कितना टॉप स्पीड अचीव करा था, और ये सब देख रहे हो ना। रुको, देखो ये आपका हो गया रेस मोड, बाकी ये सब आपका टॉप स्पीड, लास्ट टाइम कितना आपने अचीव करा था, टेम्परेचर, फ्यूल गेज, ऑडोमीटर, ये साइड स्टैंड अलर्ट, मैंने साइड स्टैंड लगा रखा है ना, हेलमेट वाला भी दिखलाता है भाई। और जीरो टू सिक्सटी आप कितना देर में अचीव कर रहे हो, trip A, trip B, odometer, मतलब दुनिया भर का आपको इसमें फीचर्स वगैरह मिल जाता है। फीचर्स के मामले में गाड़ी कभी आपको निराश नहीं करने वाली है। देखो भाई फीचर्स से कुछ नहीं होता, आपको प्राइस भी लगाना पड़ेगा भाई, प्राइस लगाना पड़ेगा। यहाँ पे रेस XP का बैजिंग मिल जाता है, ये उखड़ जाएगा हालांकि दो तीन बार धोगे तो। अभी इसको बंद करते हैं भाई, फालतू में बैटरी क्यों यूज करना है, इस तरीके का अपने को एनिमेशन मिल जाता है। हालांकि यहाँ पे देखो भाई का नाम भी शो हो रहा है। अभी तक मैंने आपको बूट स्पेस खोल के नहीं दिखलाया भाई, बूट तो दिखलाया था। ये देखो यहाँ से आप ऐसे देखो, यहाँ पे अपने को सिस्टम मिल जाता है फ्यूल का, यहाँ पे आपको हेलमेट का मिल जाता है। ऐसे अगर आप करते हो तो आपका फ्यूल लिड खुल जाता है, देखना जरा, और ऐसे करते हो तो आपका बूट खुल जाता है। देखो भाई जितना बूट है वो आपको डिस्प्ले पे दिख रहा होगा। बाकी यहाँ पे फर्स्ट एड वगैरह मिल जाता है, रिंच वगैरह मिल जाता है, और यहाँ पे आपको लाइट मिल जाता है, यहाँ पे आपको यूएसबी चार्जिंग पोर्ट मिल जाता है, जो काफ़ी अच्छी बात है। आगे भाई इसमें वही मेरे को थोड़ा सा लगता है आगे ग्लव बॉक्स वगैरह नहीं मिलता। अभी थोड़ा इसका एग्जॉस्ट साउंड सुनते हैं, देन इस पे बैठ के देखेंगे। उसके अलावा डायमेंशन की बात कर लेते हैं भाई। सबसे पहले इसमें अपने को 5.8 लीटर का फ्यूल टैंक मिलता है। कर्वेट की बात करते हो तो नॉर्मल Ntorq से, जैसे रेस एडिशन लेते हो, थॉर एडिशन लेते हो, एक्सटी वेरिएंट लेते हो, उन सब वेरिएंट से इसका दो के जी कर्वेट कम है भाई, जिससे आपको मतलब इनिशियल भी मज़ा आएगा खींचने में, लाइट वेट गाड़ी हो जाती है। जैसे बोलते हैं ना अपन पावर टू वेट रेशियो का फ़र्क होता है, वो इसमें बढ़ जाएगा। इसका टोटली कर्वेट मैं आपको बतला देता हूँ 116 केजी है, नॉर्मल वाले का शायद से 118 केजी आता है। तो ये भी काफ़ी अच्छी बात है, फालतू का इन्होंने चीज़ हटा दिया है। रियर सस्पेंशन के बारे में मैंने बताया ही नहीं अभी तक, इतना वीडियो लंबा हो गया। देखो रियर में अपने को हाइड्रोलिक टाइप मिलता है, फ्रंट में टेलीस्कोपिक, ये हालांकि एडजस्टेबल नहीं है, अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट नहीं कर सकते। सीट हाइट की बात करते हो तो 770 एम एम का अपने को इसमें सीट हाइट मिलता है। जैसे नॉर्मल बंदे भी आराम से इस गाड़ी को चला सकते हैं, जिनका हाइट फाइव फाइव है, फाइव फोर है, फाइव थ्री है, वो भी इस गाड़ी को आराम से चला सकते हैं। हालांकि 5 फीट का बंदा भी मेरे हिसाब से चला सकता है भाई, थोड़ा सा पैर वगैरह उसका टिकेगा। खैर ग्राउंड क्लियरेंस की बात करते हो तो देखो अपन ऐसे रोड पे लेके आए हुए हैं भाई, कहीं पे भी अपने को ये गाड़ी निराश नहीं कर पाई है, क्योंकि इसमें अपने को ऑफर किया जाता है टीवीएस की तरफ से 155 एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस, जो कि थोड़ा सा ठीक है भाई। ऐसे नॉर्मली बताऊं मैं आपको, मेरी प्लेटिनम भाई अपने को ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है 200 एम एम का, तो इसमें 45 एम एम कम है उससे। वो हालांकि बाइक है भाई, ये SCOOTER हो जाती है। अभी बैठते हैं भाई इस गाड़ी पे। देखो टीवीएस की कोई भी गाड़ी ले लो भाई, जैसे जुपिटर ले लो, ये देखो ये वाला सीन हो जाता है भाई, इसीलिए कंपनी ने ब्रेक दे रखा है। आप कहीं पे भी रहो ब्रेक लगा दो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बैठते ही भाई जो अपने को कंफर्टेबल मिलता है ना। हालांकि देखो सीट थोड़ा सा मेरे हिसाब से टाइट लग रहा है भाई, लेकिन जैसे पोस्चर वगैरह अपने को अच्छा मिलता है। पिलियन का पता नहीं कंफर्टेबल कैसा होगा, कभी बैठूंगा ना मैं आपको बताऊंगा। एक चीज़ नोटिस करने वाली बात है भाई, ये वाला हालांकि ढीला है, ये वाला थोड़ा सा टाइट है, मतलब कुशनिंग इन्होंने अलग कर रखा है, Ntorq का बैजिंग मिल जाता है। अभी हैंडलिंग वगैरह की बात करते हो ना, बिल्कुल ही आपको नॉर्मल जैसा मिलता है जैसे अदर SCOOTER मिलता है। थोड़ा सा स्पोर्टीनेस आपको लगेगा कि हैंडल थोड़ा सा आगे की साइड है। और ये सब जैसे चलाते टाइम आप देख सकते हो आराम से, बहुत सारे SCOOTER में आपने देखा होगा कंपनी ऐसे दे देते हैं तो अपने को पता नहीं चलता है, लेकिन इसमें आपको पूरा विजिबल होगा। हालांकि ये कलरफुल नहीं है, ये ऐसा आपको डिजिटल में ही मिलता है नॉर्मली। हालांकि ठीक है भाई, मतलब फीचर्स के मामले में गाड़ी मेरे को अभी भी पसंद आता है भाई, क्या ऐसा मतलब मेरे को कभी निराश नहीं कर पाती है। बाकी बात करते हो ना भाई, मेरा हाइट 5'10 के अराउंड, ऑलमोस्ट 6 फीट का बंदा हूँ मैं, तो मेरे जैसा बंदा भाई इस गाड़ी को कहीं पे भी नचा सकता है। और एक चीज़ याद है भाई, इस गाड़ी का टर्न रेडियस बहुत, मतलब टर्न रेडियस ऐसे अपने बोलते हैं, मुड़ाने का क्षमता, जैसे आराम से आप थोड़ा सा भी जगह पे मुड़ा सकते हो। जैसे इन्होंने अच्छा बना रखा है भाई, जैसे बहुत सारी मैंने SCOOTER में देख रखा है कि मुड़ाने के लिए थोड़ा स्पेस चाहिए, लेकिन ऐसा इसमें नहीं है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और भाई देखो मैं बैठा हूँ, मैं 6 फीट का बंदा हूँ भाई, मेरा वेट 75 के राउंड है, 72-73 है। तो देखो मेरे जैसा बंदा बैठ रहा है भाई, इतना अपने को स्पेस बच रहा है भाई। हालांकि देखो अगर आप मतलब सब्जी वगैरह लेने जा रहे हो, थोड़ा बहुत सामान वगैरह लेने जा रहे हो, तो यहाँ पे झोला लगा सकते हो। लेकिन अब आप सोचोगे सिलेंडर वगैरह यहाँ पे रख लें अपन, तो मेरे हिसाब से नहीं आएगा भाई सिलेंडर, ये सब पूरा स्क्रैच हो जाएगा। हालांकि जुपिटर में अपने को ज़्यादा मिलता है भाई, मतलब आवाज़ तो भाई आता है यार। ब्रेक मैंने लॉक कर रखा है, देखना जरा, सुनना भाई, आवाज़ भाई अपने को एक नंबर मिलता है। अभी थोड़ा सा देखो साइड स्टैंड लगाया मैंने, गाड़ी बंद हो जाती है। तो देखो भाई अपन के पास दिमाग हो चुका है, अब डबल स्टैंड पे मैंने खड़ा कर लिया, साइड स्टैंड का अपने को कोई ज़रूरत ही नहीं है। देखो भाई इसका एग्जॉस्ट साउंड यार बहुत ही तगड़ा है, जैसे रोड पे सबसे अलग बना देती है, ट्रैफिक वगैरह में रुकते हो। अभी सुन लो भाई पहले, अपने को जो मस्कुलरिटी मिलता है ना भाई, जैसे गाड़ी का लुक भी अच्छा है, मस्कुलरिटी भी है भाई एग्जॉस्ट नोट में। जैसे क्या होता है ना, ट्रैफिक वाले एरिया में अगर आप जा रहे हो तो गाड़ी नॉर्मल एक स्प्लेंडर लेके जाओ और एक इसको लेके जाओ, तो मतलब कहीं ना कहीं लोग बाग के दिमाग में जरूर आएगा कि भाई एक बार मुड़ के देख लेते हैं इस SCOOTER को, कौन सा यार इतना तगड़ा आवाज़ निकाल के दे रही है। तो वैसा सीन है भाई, मतलब एग्जॉस्ट नोट अपने को अच्छा मिलता है भाई, पर्सनली मैं आपको बतला रहा हूँ। अभी बात कर लेते हैं इसके फ्यूल एफिशिएंसी के बारे में। देखो मैंने आपको बताया ना, इसमें पावर वगैरह अपने को ज़्यादा मिलता है नॉर्मल वेरिएंट से। नॉर्मल वेरिएंट में बंदे आराम से 40-45 तक अचीव कर लेते हैं। हालांकि आपको पता हो भाई, Ntorq में हमेशा से माइलेज का ही शिकायत रहा है और कुछ सीन नहीं है भाई। तो आप मान के चलो भाई, आप इस गाड़ी से टेन बी एच पी का पावर मिलता है 35 से 40 तक, वो चलाने के ऊपर डिपेंड करता है भाई, चलाओगे अच्छा तो 40 तक भी दे देगी, अगर आप खींचोगे तो 32-33 से ज़्यादा आप निकाल नहीं पाओगे, ये सीन हो जाता है भाई। बाकी लोकेशन देख के यार दिल खुश हो जाता है भाई, ऐसे लोकेशन पे शूट करने का मज़ा ही कुछ और है। अभी बात कर लेते हैं भाई ये गाड़ी किसको लेना चाहिए। देखो मेरे जैसा अगर आप बंदा हो ना भाई, मैं क्यों बोल रहा हूँ मेरे जैसा नहीं भाई, <laughs> मतलब मेरे पास तो उतना बजट कहाँ है। देखो अगर आपके पास बजट ठीक ठाक है, जैसे देखो पेरेंट्स वगैरह को मेरे हिसाब से यह SCOOTER पसंद नहीं आएगी भाई, क्योंकि इसमें फ्यूल एफिशिएंसी कुछ नहीं है भाई। तो अगर आप चलाने के शौकीन हो, लुक के मामले में लेना चाहते हो, एग्जॉस्ट नोट जिसका अच्छा हो, जैसे हर चीज़ हर चीज़ में ये गाड़ी एक नंबर है, कहीं पे भी आपको निराश नहीं करने वाली है, ये सीन बोलना चाहूँगा भाई। जैसे आज की यूथ हो आप, चलाने में आपको फील चाहिए, देखो माइलेज वगैरह वो बात की बात हो गई। जैसे आपके पास अंधा पैसा है, जैसे अंधा पैसा बोलते हैं वो है, तो भाई आराम से ले सकते हो। प्राइस भाई सुनोगे ना, एक लाख पंद्रह हज़ार, सोलह हज़ार, कहीं कहीं सत्रह हज़ार भी है, तो आप अपने नज़दीकी शोरूम में जाके पता कर लेना, इसका प्राइस इसी के अप्रॉक्स में है, तो देख लेना। मेरे हिसाब से तो गाड़ी एक नंबर है भाई, वेल पैकेज है। अभी देखो भाई टीवीएस इसमें अपने को क्या क्या दे सकता था इतना प्राइस पॉइंट में। पहले नंबर तो मल्टी फंक्शन कीज दे सकता था, उसके अलावा अपने को रियर में डिस्क ब्रेक दे सकता था, वन थर्टी एम एम का ड्रम ब्रेक मिलता है भाई। तो थोड़ा सा कहीं ना कहीं इतना पावरफुल गाड़ी है यार, कम से कम कम से कम यार रियर में डिस्क देना चाहिए था। भले ही आप दो सौ एम एम का ही डिस्क डाल दो। जैसे आप बूट ऐसे खोले, ये मैं लीड क्यों खोल दे रहा हूँ, देखो ऐसे खोल रहे हो, बूट आपका खुल गया, आपका काम हो गया, ऐसे बंद करके आप चले गए भाई, तो चाबी इसी में लटका रह जाएगा। तो ये सीन हो जाता है भाई कहीं ना कहीं। ये सब एक दो चीज़ थोड़ा सा मेरे को बेकार लगता है टीवीएस की, कोई भी नहीं, Ntorq में ही भाई, जुपिटर वगैरह में अपने को इतना अच्छा पैकेज मिल जाता है भाई। चलो वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद, थैंक यू सो मच.